हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVeduTube में। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए क्वेश्चन लेकर के आया हूँ। ये क्वेश्चन क्लास नाइन्थ की चैप्टर सिक्स से लिया गया है। तो इस video में हम इस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। आप बस video को ध्यान से देखिए, अंत तक देखिए। video पसंद आए तो video को लाइक कीजिए, दोस्तों को भी शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। आपकी कोई क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में करके बता सकते हैं, ठीक है। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, इसे कैसे सॉल्व करेंगे, ठीक है। क्वेश्चन है हमारे पास, in figure 6.9 lines PQ and RS intersect each other at point O. If angle POR ratio angle ROQ is equal to 5 ratio 7, find all the angles. देखो ये हमारा एक लाइन है PQ, एक हमारा ए लाइन है RS, ठीक है। RS और PQ एक दूसरे को O पॉइंट पर इंटरसेक्ट कर रहे हैं। देखो ये पॉइंट O है, इस पॉइंट पर इंटरसेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे मैं बताया गया एंगल POR, देखो POR ये वाला जो एंगल है वो 5 रेशियो है। ये वाला एंगल कितना है, 5 रेशियो है। अभी मैं यहाँ पे 5 लिख देता हूँ। ROQ, ROQ ये वाला जो एंगल है वो 7 रेशियो है। कितना है, 7 रेशियो है। तो हमें बताना है यहाँ पर कि जो सारे एंगल होंगे, मतलब इसकी वैल्यू कितनी होगी, इसकी वैल्यू कितनी होगी, इसकी वैल्यू कितनी होगी, इसकी वैल्यू कितनी होगी, वो बताना है। सबसे पहले देखो, जब भी रेशियो का केस आता है, solution let ratio be x, ratio को आपने क्या मान लिया, एक्स मान लिया। देन तो फिर आगे क्या होगा, अब यहां पर मैं आपको बताता हूं, ये जो एंगल POR है, angle POR is equal to हो जाएगा 5x, और जो एंगल ROQ है वो इज इक्वल टू हो जाएगा 7x। क्लियर? मतलब ये 5x और ये 7x। अगर मैं सिर्फ ये वाली लाइन लूं PQ, एक छोटा सा डायग्राम बताता हूं। देखो ये PQ लाइन है, क्या है, PQ। यहां से कोई पॉइंट हम R निकालते हैं तो आप देखोगे कि ये दोनों लीनियर पेयर एंगल हैं। क्या है, लीनियर पेयर एंगल। यहां पर पॉइंट O है तो यहां पर हो जाएगा on line PQ, on line PQ angle POR plus angle ROQ is equal to 180 degree. Reason linear pair angle. ये कैसे एंगल हैं, ये लीनियर पेयर एंगल हैं, ठीक है।
अब देखो हमें इसका वैल्यू नहीं पता है, इनके रेशियो पता है। ये वाला है हमारा फाइव एक्स और ये वाला है हमारा सेवन एक्स। तो रेशियो रखेंगे तो आंसर कितना आएगा वो देखो, five plus seven twelve, twelve x is equal to one eighty degree और ए एक्स इज इक्वल टू हो जाएगा वन एट्टी डिवाइडेड बाई ट्वेल्व। देखो ट्वेल्व का टेबल पढ़ेंगे तो नीचे तो वन हो जाएगा, ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व, ऊपर कितना आ जाएगा ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व, सिक्स रिमेन हो जाएगा, ट्वेल्व फाइव जा सिक्सटी। तो देखो फिफ्टीन अपान वन का मतलब फिफ्टीन, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, फिफ्टीन डिग्री आ जाएगी। देखो x is equal to fifteen, तो यहाँ से एक्स की वैल्यू कितनी है, x is equal to fifteen degree. एक बार हमें एक्स की वैल्यू फिफ्टीन पता चल गई तो इन वैल्यूज को हम यहाँ रख देंगे, कहाँ, फाइव एक्स में। तो फाइव इंटू फिफ्टीन कितना आ जाएगा, सेवेंटी फाइव, ठीक है, फिफ्टीन फाइव जा सेवेंटी फाइव। यहाँ रखेंगे तो ये हो जाएगा सेवन इंटू फिफ्टीन, तो फिफ्टीन सेवन जा वन हंड्रेड फाइव, ठीक। यानी कि आप अगर सिंपल सिंपल भाषा में बोलो तो एंगल पी ओ आर कितना हो गया, सेवेंटी फाइव डिग्री, ये वाला कितना हो गया सेवेंटी फाइव डिग्री, और ये वाला कितना हो गया वन हंड्रेड फाइव डिग्री। पता चल गया? आप पहले यहाँ तक लिख लो, फिर हम आगे लिख के बताएंगे कि किसका कितना आंसर आया। देखो यहाँ तक हमने सॉल्यूशन कर लिया था। नाउ एंगल पी ओ आर वो हो जाएगा सेवेंटी फाइव डिग्री और जो एंगल ROQ है वो हो जाएगा हमारे पास वन हंड्रेड फाइव डिग्री। अब इसको भी हम हटा देते हैं। देखो मैं आगे एक बात बताता हूँ, यहाँ पर एक केस इन्वॉल्व होता है जिसका नाम होता है vertically opposite angle. Vertically opposite angle के केस में क्या होता है, जैसे दो लाइन एक दूसरे को इस प्रकार से इंटरसेक्ट कर रही हैं तो ये वाला जो एंगल होगा इस वाले एंगल के इक्वल होगा, ठीक, यानी कि अपोजिट वाले एंगल इक्वल होते हैं। इसके सामने ये वाला एंगल है, जैसे ये एक्स है तो ये भी एक्स होगा, क्लियर। या फिर इसकी वैल्यू थर्टी डिग्री है तो ये भी थर्टी डिग्री का होगा। इसी प्रकार से ये वाला जो एंगल होगा इस वाले एंगल के इक्वल होगा, मतलब अगर ये वाई है तो ये भी वाई होगा। ये वर्टिकली अपोजिट एंगल की क्या होती है, क्वालिटी होती है, ठीक है। तो यहां से हम सीधे कह सकते हैं since vertically opposite angle are equal to each other, देन अब ध्यान से देखना, अगर मैं आपसे पूछता हूं कि ये जो एंगल पी ओ एस है ये वाला, इसके सामने कौन सा एंगल है, तो आप बोलोगे सर इसके सामने ये वाला एंगल है, कितना, आर ओ क्यू। तो यहाँ पे लिखेंगे angle P O S is equal to angle R O Q. और आपको तो पता है ना कि आर ओ क्यू की वैल्यू कितनी है, 105। तो यहाँ पर एंगल पी ओ एस की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 105। ठीक, इसी प्रकार से अगर मैं आपसे पूछता हूं कि एंगल पी ओ आर ये वाला एंगल, इसके इक्वल कौन सा एंगल होगा, तो आप बोलोगे सर के सामने वाला ये वाला एंगल, ये क्या है, एस ओ क्यू, क्या है, एस ओ क्यू। तो यहाँ पर हो जाएगा angle S O Q is equal to angle P O R. अब आप ये भी जानते हो कि एंगल पी ओ आर की वैल्यू क्या है, पी ओ आर की वैल्यू 75 है, तो ये हो जाएगा 75। ठीक, इसका मतलब देखो मैं साफ साफ समझा देता हूँ, ये आ गया 75, अगर ये 75 है तो ये भी 75 होगा। ये वाला आ गया आपका 105, तो ये अगर 105 है तो ये भी 105 होगा। तो आप लास्ट में आंसर लिखोगे दस the angles are 75 degree, 75 degree, 105 degree and 105 degree. तो इसके क्वेश्चन में हमसे यही पूछा गया था आंसर। तो क्वेश्चन में हमसे यही पूछा गया था कि इसके ऑल एंगल्स को फाइंड करो, मतलब सारे एंगल्स को फाइंड करो। तो सारे एंगल हो गए हमारे 75, 75, 105, 105। तो यही हमारा इस क्वेश्चन का आंसर होगा। आप चाहो तो इसे राइट डाउन कर लो या फिर video को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लो।
तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि video आपको कैसा लगा। video अगर जरा भी पसंद आया है तो video को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले video में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।